Hey what's up guys, my name is Kabir and you are watching my channel technicalvids। तो गाइस आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कैसे इनेबल करोगे variable refresh rate अपने Windows laptop के अंदर और dynamic refresh rate कैसे इनेबल करोगे अपने Windows 11 के अंदर। तो गाइस आपने देखा ही होगा कि आजकल ज़्यादातर स्मार्टफोन के अंदर आपको 90 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले, 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और उसके अंदर आपको Dynamic Refresh Rate का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। यानी जिस ऐप को या जिस गेम को या जिस मूवी को जितने refresh rate की ज़रूरत है उस हिसाब से डिस्प्ले उसको उतना refresh rate प्रोवाइड कराता है, जिससे क्या होता है कि बैटरी कम खर्च होती है और बैटरी की लाइफ बढ़ जाती है। उसी तरीके से gaming laptop आते हैं, उसके अंदर भी आपको 90 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले, 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले, 144 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो आजकल के जितने भी ज़्यादातर लेटेस्ट laptop हैं वो VRR को सपोर्ट करते हैं। ये VRR आप अपने Windows 10 या Windows 11 में ऑन कर सकते हो। तो इसे कैसे ऑन करना वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको अपने विंडो के स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है विंडो 10 या Windows 11 में। उसके बाद सेटिंग पर क्लिक करना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको डिस्प्ले पर क्लिक करना है। डिस्प्ले में आपको ग्राफिक्स पर क्लिक करना है। ग्राफिक्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहीं पर यह ऑप्शन देखने को मिल जाएगा VRR का। अगर यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है तो सिंपली आपको चेंज डिफॉल्ट ग्राफिक्स सेटिंग पर क्लिक करना है, तो आपको यहाँ पे VRR का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। सिंपली उसे ऑन कर देना है। अगर आपको अपने gaming laptop के अंदर ये VRR का फीचर नहीं देखने को मिलता है, इसका मतलब आपका laptop इस फीचर को नहीं सपोर्ट करता है। तो गाइस अब बात करते हैं कि Dynamic Refresh Rate को Windows 11 के अंदर कैसे ऑन करना है। तो गाइस Dynamic Refresh Rate जो है Windows 11 insider dev channel के लिए ही सिर्फ अभी अवेलेबल है। बीटा चैनल और स्टेबल चैनल के लिए अभी ये फीचर अवेलेबल नहीं है। और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको जो मॉनिटर है या laptop है, जो उसका डिस्प्ले है वो 60 हर्ट्ज़ के ऊपर का होना चाहिए, तभी आप इस फीचर को इनेबल कर पाओगे। तो इसको इनेबल करने के लिए विंडो के स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है, देन उसके बाद सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको डिस्प्ले में जाना है। डिस्प्ले में आपको एडवांस डिस्प्ले पर क्लिक करना है। यहाँ पे देख, देखने को मिलेगा चूज are refresh rate. यहाँ पे आपको जब ड्रॉप डाउन में जाओगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा डायनेमिक का ऑप्शन। सिंपली उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो मेरा बीटा चैनल है, अगर आपके पास देव चैनल है तो सिंपली आप यहाँ पे जाओगे आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपली उसको सेलेक्ट कर देना है और अप्लाई कर देना है। तो इससे क्या होगा, अगर आपके पास laptop है तो आपकी बैटरी की सेविंग होगी और डेस्कटॉप यूजर के लिए भी ये फीचर काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।